मनमोहन सिंग जिन्होंने भारत के प्रधान मंत्री पैड़ पार 2004 से 2014 तक सेवा की भारत की अर्थव्यवस्था को बचाने में महात्वापुर्ना भूमी का निभाय मनमोहन सिंग ने भारत की अर्थव्यवस्था को बचाया 1. Economic Reforms मनमोहन सिंग ने 1991 में भारत के Finance Minister के रूप में आर्थिक सुधारों की शुरुआत की Unholed Industrial और Trade Policies में सुधार की और Privatization और Globalization को बढ़वा दिया 2. Liberalization सिंग की नेताई में भारत ने आर्थिक उदारिकरण और व्यापारिक क्रियमवेन में सुधार किया इसे व्यावसाइक गतिविधियों में व्रीधी और विदेशी निवेश को बढ़वा मिला 3. High Economic Growth मनमोहन सिंग की नेताई में भारत का आर्थिक विकास महात्वापुर्ना था उनका नेत्रित्व समय समय 59% से अधिक विकासदार को दर्ज किया गया 4. Infrastructure Development सिंग सरकार ने Infrastructure विकास पर भी ध्यान दिया इसमें बिजली, सडक और परियोजनाव में व्रीधी शामिल है जो उद्योगों और व्यावसायों के लिए महात्वापुर्ना है 5. Financial Inclusion अनहोन प्रधान मंत्री जान धन योजना और महात्मा गांधी National Rural Employment Guarantee Act मैगमरेगा जैसे योजनाओ को शुरू किया, जिसे की गरीबों और ग्रामन लोगों को आर्थिक समावेश में सुधार मिला 6. Global Financial Crisis सिंग की नेतरित्व में भारत ने 2008 के ग्लोबल आर्थिक महासंकत के बवजुद स्थिर अर्थव्यवस्था बनाए रखा 7. Fiscal Responsibility मनमोहन सिंग सरकार ने Fiscal Responsibility और Budget Management में सुधार किया, जिसे Fiscal प्रबंधन सुधार गया मनमोहन सिंग ने भारत की अर्थव्यवस्था को सुधार में और विक्सित करने के लिए महात्वापुर्णा कदम उठाए उनका नेत्रित्व भारत की आर्थिक स्थिती को सुधारा और ग्लोबल मंच पार भारत को एक मजबूत आर्थिक राज्य के रूप में स्थापिट किया